नमस्कार आप देखरें आज तक मैं हूँ आपके साथ रोहिच सरदाना शाम के 5 बज गया और वक्त हो गया दंगल का कैराना में बीजेपी की हार से उत्तर प्रदेश को पहली मुस्लिम सांसद मिली जियां आपने बिल्कुल सही सुना इसके पहले यूपी के 80 सांसदों में ए दो गांधी परिवार से और बाकी 73 बीजेपी और उसकी सहयोगी अपना दल के सांसद थे। बीजेपी ने 80 में से एक भी मुसल्मान उम्मीदवार को टिकेट नहीं दिया था। बीजेपी ने ना तो गुजरात विधानसभा के चुनाव में एक भी मुसल्मान उमीदवार ना सिर्फ विपक्ष के होसले बुलंद हो गएं बलकि इस बात की भी उसे उमीद जगने लगी है कि मुसल्मान वोट बैंक को 2019 के लिए दोबारा साधा जा सकता है और अगर मुसल्मान साथ दे दे तो नरेंदर मोदी का रास्ता रोका जा सकता है। विपक्ष को ऐसा क्यों आपको मुसलिम बहुल इलाकों के बारे में बताते हैं। संभल, नगीना, बहराइच, बरेली, श्रावस्ती ये उत्तर प्रदेश के वो इलाके हैं जहां पर एक तिहाई से ज्यादा मुसल्मान आबादी है। आपको दिखा रहे है। गिश्जे माची में और यहाँ से लोग स्वासीते हैं जहां एक्रिस से तीस पर से जादा मुसलिम बादी हैं। स्वासी स्वाल इसा हैं। सिर्फ मुसल्मान ही सहरा है? क्या मुसल्मान ही तै करेंगे कि 2019 में किसकी सरकार बनेगी? क्या दलित मुसलिम का गट जोड ही नरेंद्र मोदी को रोक सकता है? क्या बीजेपी अपनी जो पॉलिसी जो गुजरात में दिखाई दी, यूपी में दिखाई दी, नो मुसल्मान पॉलिसी उसको बदलेगी 2019 के पहले? और वोटों का धुरूवी करन अगर हो रहा है, तो वो विपक्ष को फायदा देगा या नरेंद्र मोदी को फायदा देगा तो आपको बता दें हमारे साथ इन सवालों पर बात करने के लिए, आज संबित पात्रा है, बीजेपी से, कॉंग्रेस से भी हमारे साथ महमान इस वक्त लाइव आ चुके हैं, अकिलेश प्रताप सिंग, प्रोफेसर राकेश सिना, RSS के जानकार है, तसलीम रहमानी साहब हम इसलामिक एक्सपर्ट है, इसके अलावा, डॉक्टर सयद रिज्वान एहमद हमारे साथ जुडेंगे, वो भी इसलामिक स्कॉलर है, संबित पात्रा, मुसल्मान रोक देंगे आपका रास्ता, कहराना तो यही कहरा है कम चेकब, देखिए, रोहिद भाई, मुसल्मान नरिंद्र मोदी जी का रास्ता रोक लेंगे, यह कोई पहली बार यह प्रश्ण नहीं पूछा जा रहा है, दो हजार दो से जिस प्रकार से इस प्रश्ण को बार बार पूछा गया है, और बड़े ही, मैं कहूंगा, बड़े ही पॉइंटिट तरीके से पूछा गया है, यह हिंदुस्तान के लोकता रहा है, जहां मोदी जी का जो प्रिंसिपल है, जिसके आदार पर गवर्नेंस चलत अगर अगर मुसल्मान को रस्ता रोकना होता है, जिस प्रकार से अनिको चुना हुए, बार बार मुख्यमंत्री बने गुजरात के चार बार के मंत्री बनने के पस्चात वो प्रदान मंत्री भी बने, तो सभाविक रूप से अगर मुसल्मान रस्ता रोकता तो यह सब संभव नहीं होता, मुसल्मान रस्ता नहीं रोक रहा है, मगर एक शडियंत ओपोजिशन पार्टी जरूर कर रही है, याद करिए कोई आज से नह चुनाव को लड़ना यह प्रयास विपक्षका रहा है, और इसी लिए कहराना में भी आप देखेगा, बार-बार यह कहा जा रहा है कि मुसल्मान इखटा हो गया जाट के साथ, मुसल्मान इखटा हो गया धलीत के साथ, मुझे लगता ही यह विमर्ष उजीत नहीं है, सब ह होता क्या है, वो तो यही है ना जो आज हम बात कर रहे हैं, इसको नकार सकते हैं क्या? यह रास्ते पे चलो, यह परिवर्तन है, आप बहुत लेट स्टोरी कर रहे हैं, वो इसको भाप चुके हैं, और भाप चुके के बाद यह अंडाजा लग चुका है, कि अब बिना इनकी मदद के ओट नहीं ओट किसक चुका है, यह भी ओट चाहिए, अब लोगों को देखन रहे हैं, वो पहले से इसका अंदाजा लगा चुके हैं, तो मुसल्मान आपको वोट देंगे तो आपको लगता आप मोदी को बाहर कर लेंगे, सुनिये, ने सुनिये, सुनिये, देखे, अभी जो कराना में चुना हुआ है, वह मुसलिम प्रत्यासी थे, और यह अमित के लोगों ने, कि विशेश तोर से हिंदूों ने मुसलिम प्रत्यासी को ओट दे के जिता के यह मैसे दे दिया कि हमारे गंगा जमनी तहजीब को नहीं विगाड़ सकते हमनों की आखे खुल चुकी हैं, फादा तो तुम पाए, नुकसान में हम रहे सा जहां सारान पूर अ सामली के लोग, अब हम नहीं इसमें पढ़ने वाले, ये है भारत की संस्कृती, ये है सब बता, कि हम सदियों से एक साथ रहते हैं, सदियों से एक साथ रहेंगे, जहां पे सं 47 में भी कुछ टेंशन नहीं हुआ ता उस इलाके में, दो तीन वरसों में टेंशन हुआ, जो अकिले जी, टेंशन तो मुझफर नगर के टाइम पर भी था, इनी जाटों और मुसल्मानों के बीच में था, जिनके लिए आज आपके करें कि साथ लिक के वोट दिया है, उसके पहले मैं आपके पास वापस आता हूँ, राकेश सिना से एक सवाल ले लूँ, आप यहां प कोंग्रेस करती है कि दलित साथ आ गया, मुसलिम साथ आ गया, जाट साथ आ गया, तो वो सोशल इंजिनिरिंग है, और वही बीजेपी करने लगती है तो वह कहते है सांपरदाइकता है, तो इसका डेफिनिशन कैसे ताह होगा, कौन बाट रहा है और कौन छांट रहा है, आ लोग कंतरी जाए नहीं सकते हैं, अखिले जी, इसको आप नकार नहीं सकते हैं, यह सवाल तो आज से नहीं, दस्यों साल से पुचा जा रहा है, आप करे तो सोशल इंजिनिरिंग, दूसरा करे तो सांपरदाइकता, संबित मात्रा जवाब देना चाते हैं, क्योंकि राके हैं, और इसमें कोई दोमत नहीं है, कल मैं तबस्तुम जी को सुन रहा था, उनको बढ़ाई हो, उनकी जीत हुई है, वगर तबस्तुम जी से जब पहला सवाल पूचा गया कि आपकी जीत किसके हुआ, आप वो बाइट दिखाईए, तबस्तुम जी ने कहा, रमजान रखन रखने वालों ने मुझे वोट दिया, और जिसके कारण मेरी जीत हुई हाँ, उसके बाद उन्होंने जाट भाईयों को भी धन्यवाद दिया, बाकियों को भी दिया, मगर एक आफ्टर थाट के रूप में दिया, पहला सेंटेंस था, रमजान रखने वाले भाईयों बहनो ने मुझे वोट दिया, आप देखिए ये दुख का विशय है कि अगर एक कॉंसोलिडेशन मुसल्मान का होता है, तो काउंटर कॉंसोलिडेशन भी होता है, ये गणित, हिंदुस्तान की राजनिती में कोई आज से नहीं हो रहा है, अगर एक कॉंसोलिडेशन होगा तो सर मैं दिल खोल के 20 सेकंड में अपनी बात को रखना चाहता हूं क्योंकि मैं लगता है कि मुझे ये महत्वपूर्ण बात है, हरियाना में जाके कांग्रेस पार्टी जाटों को भढ़काती है, जाटों में हिंसा फैला के जाट आंदोरन करवाना चाहती है, ठीक उसी प्रक संगवादी बताते हैं, हिंदू as a base, as a common unity, उनके साथ कांग्रेस खड़ा, खड़ा, खड़ी नहीं होते है, इसे कहते हैं, हिंदूों को बातना, मुसल्मानों को एकमुस्त रखना, एक धड़ा को लेकि मुसल्मान के साथ को बैच करना किसी विराज्य में, और उसके अधा तबस्तुम जी को बोला, इन्होंने किस तरह से दियां पर बैट करके भी सांप्रदाइक्ता का पुट दे रहे हैं, तबस्तुम नहीं सबसे पहले बोला कि योगी जी को चुनाओं में कैसे ओट मांगना है, ये सीखना चाहिए, उन्होंने कहा कि योगी जी गुम गुम बो उन्होंने यही का, कि ओट कैसे मांगा जाएं, उन्हें पहले सीखना होगा, तो ये तब दम बखाई होगी जी का बीजेशन कौन कैसे कर रहा है, लेकिन उसको भी अपने आप से, वाट्सेप पे तो पता आपको क्या चल रहा है, वाट्सेप पे चल रहा है, तबस्तुम हस जाएं, जो बैटेशन को फाइदा होगा, या बिजेटि को फाइदा होगा, क्योंकि काउंटर कॉंसलिडेशन भी होगा फिर, आपने सवाल प्रोलिटिकल लेविल पर है ये कावनल लेविल पर है, पहले तो यही वाज़े कर दीजे, जो के इस देश में पहली बाद तो च चुराओ लड़ते चले आ रहे हैं, एक प्रोलिटिकल लेविल पर कॉंसलिडेशन मुसल्बानों का तो नहीं हो रहा, प्रोलिटिकल लेविल पर कॉंसलिडेशन ये क्लास आधारे कबरिटी है, यहां मुक्तलिफ क्लासिस है, मुक्तलिफ कास्ट है, उनको आपको बानना प सकते तो जो कास्ट है जो क्लास है उसको आपको एड्मिट तो करना पड़ेगा अगर आप राज जीती में हैं तो बहुत सारी कास्ट बहुत सारी आइडियोलोजी और बहुत सारी क्लासिज इनका सब बिश्रण हो रहा है तो आप सेमत थे इस बात से कि मुसल्मानों को 2013 बलके 2012 के बाद से जो प्रिटिकल स्ट्रेटिजी इख्तियार की वो मुसल्मानों के हक में आखिरकार वुफी साबित हो रही है कि उन्हों ने आईसोलेट करनी कोशिश की थी उन्हों ने मार्जनलाइज करनी कोशिश की थी ले ही ट्राइट के मुसल्मान पुश्ट तो इन्हों ने आइसोलेट करनी कोशिश की थी लेकिन मौझूदा जो पुलिटिकल वेवस्था बनी है इस वेवस्था ने मुसल्बानों को फिर एक पुलिटिकल में इस्ट्रीम में लाके खड़ा किया है आइसोलेशन में खड़ा नहीं किया है यह शब्दा वली जो हो रहा है तो फिर इमामों से फत्वे क्यों आते हैं कि चुनाव में किसको वोड़ देना किसको नहीं देना है हम 21 सदी को दो हिससे में बाढ़ दें 2004 से 2014 तक बाढ़ दें 2014 से 2018 तक बाढ़ दें मेरी मुसल्मान भाईयों से यह अपील है कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो यह आरोप लगाती है कि मुसल्मानों को साइड लाइन किया जा रहा है पहले 10 साल में कितनी नौकरियां आएं उसमें मुसल्मानों को कितनी मिली पिछले चार साल में कितनी नौकरियां आएं मुसल्मानों को कितनी मिली पिछले दस साल में कितने मुसल्मान लड़के आतंगबादी बना के पकड़े गए इस चार साल में कितने मुसल्मान लड़के आतंगबादी बना के पकड़े गए पिछले तस साल में मुसल्मान की परकैप्टा क्या थी इस चार साल में मुसल्मान की target कर रहे हैं आप हवा में नहीं बहूं सकते गी मोधी target कर रहे हैं आप आकड़ों के अधार पर pen paper में चीज को साबत करिए ना बोलिए तस्लीम चाहब जावक दिजिए तो जो जो लोग सरकार में हैं वह लेया यह white paper मैं आप मैं भी स्वागत करता हूँ यह white पेपर में ये भी वो अगर शाविश कर दें तो बहुत अच्छा होगा कि इसके साथ में कितना गलितों को कत्री कि अबी तो आप पुलिए रिजवान शाथ कोई काउंटर कर रहा है तो आपने बात करिए अपनी बात करिए हम पुलिटिकल में स्ट्रीम में आके खड़े हुए कहराना का रिजर्ड ये बता रहा है और आप इसको देखना नहीं चाहते इस सूरत में आप इसको कविनल सूरत में देखना चाहते है प्लिटिकल सूरत में नहीं देखना चाहती आप करें कि मुसल्मान क्यों खड़ा हो गया जाटों के साथ आप तो ये कहें कि मुसल्मान वोट बैंक है उसको वोट बैंक जैसा ही ट्रीटमेंट मिलता है और मिलना चाहिए तो कोई बात नहीं लेकिन हम सवाल पूछ दें तो बुरी बात है रिजवान एमन आप जवाब देना चाहते है जवाब दे दीजे उसके बाद संबीत पात्रा और राकेश सिना बुलिए बुलिए रिजवान गंदी से बिलकुल सही है आपकी यह बात सही है यह इस बात को मैं तस्लीम करता हूँ कि सेकुलर कहने वाली पार्टियों को वोट बैंक की तरह जाए चारा समझाए और इसके उसकी मुखास करते हैं लेकिन बीजे पी उन्हो आप बास सुनेंगे अरे तस्लीम जी को आपको मड़ी तक्लीफ होने लगी आप जवाब नी सुन रहे होंगे अब लगा रहा है तो विपक्स मिल के वाइट पेपर क्यों नहीं लेठा कि रहे हैं कि मुदी माना ओटियों को कैसे दबाने विबर लगा रहा हूं जवाब कुछ बोला है एक सेकंड सम्मित पात्रा प्रोफेसर राकेश दिना वापस कनेक्ट हो चुक है बहुत देर प्लेव डिसकनेक्ट हो गए थे एक सेकंड लड़िये मत ना लड़िये मत आरोप हवा में क्यों है ठीक है आपका सवाल पूछ रहा हूं भी एक सेकंड चिलाने से नहीं होता ना प्रोफेसर राकेश सिना सरकार ये कहती है हम तो सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं हमारी तो हर स्कीम जो है वह ऐसी स्कीम है जिसमें जाती धरम देखकर कोई पैसा नहीं देते हम हर स्कीम में समयकित विकास चाथे हैं सबको एकसाथ लाना चाथे हैं वोट के टाइम पर वो सारा बटवारा क्यों हो जाता पिर उसको परदाफास कर सकता है, लेकिन यहां टेलिवीजन पर बैटकर इस देश में मुसल्मानों का कतल हो रहा है, इस तरह की बात नहीं करने चाहिए, जरी मोदी सरकार नहीं, एक भी ऐसी निती, कार्सक्रम बनाया हो, जो कि मुसल्मान, इसाई सी किसी भी समुदाय के खिलाफ या ब्रहमान, छत्रिय, दलित किसी एक खिलाफ जाता है, तो उसको परदाफास करना चाहिए, यह नहीं है, यह हकीकत नहीं है, अब एक हकीकत सुन लीजिए, जो सच्चाई है, जिस सच्चाई को हम बदलना चाहते हैं, और बदलने के लिए हम बैकल्पिन की लिकी लेकर च जी है, दुनिया के सभी मुसल्मान, रिलीजियो पॉलिटिकल कॉमूनिटी हैं, इस हकीकत को दुनिया का कोई आदमी काट नहीं सकता है, वो धार्मिक समुदाए नहीं हो, एक राजितिक समुदाए है, इसलिए खलीफा का कंसेप्ट था, और उसी खलीफा के कंसेप्ट को जोड़े जब हटाये गया, बिटी समराजिवाद नहीं हटाया तो भाध में खिलापा तांदलन शुरु गवा था, जब मुसल्मानों में लिट्रेसि का रेट बहुत ही कम था, तब वो धुए दुनिया में क्या होता है, ये जानते थे, मैं मुसल्मानों को दोष नहीं दे करते हैं लेकि उससे मुझे परहज नहीं है मुझे परहज है कॉंग्रेस पार्टी से और यहां खलेश परताब सिंग जी बैठे हुए है स्वाइम एंटोनी कमीटी ने कहा आप एक समदाइव इसे से अइडेंटिफाई हो गया है और कैराना का प्रियोग साला ने पूरे देश को संदेश दिया है कि मुसल्मान आजादी से पहले जैसे मुस्लिम वीटो का प्रियोग करके Committee में संदेश की आजादी के यन्धल में वीटो का प्रियोग करते थे भारतिया लोग तंतर में वही वीटो का प्रियोग कर रहे है एक तर तो चिलाएंगे भारती जंता पाटी की सदस्कता नहीं है आरे सेस में आने नहीं दिया जाता है दूसरी तब वह गाठ बांग कर रखेंगे बहाती ज़ता पार्टिव को रूखेंगे पूसी भी सर्फ पर इस्टेजिक रोखेंगे देश के लिए अच्छा नहीं है कर देश के लिए अच्छा है जाता है देश के लिए अच्छा है यहां जहां मुस्लिम रुके जी इस देश राकेजी आप इस तस्रीम रह्मार को भी रूख रहा है कर देश को तोरा है महत्मा गांदी के सामने कौन वीटो लगता था कौन वीटो लगता था आज असली आली कर दोशी में क्या कहा जिन्ना का फोटो नहीं क्यों क्यों कि हमारे प्रुकेटी है हम इस देश की बहुत संख्यक की आवाज बोग सकते हैं देखिए मैं कह रहा हूं मैं कह रहा हूं कि मुसल्मान मुसल्मानों की राज़ती जिस रास्ते पर चलिए लोग चलेंगे उनीश सेथा पर चलिए उनीश सेथा इसा होता था सर आज दो हजार अठारा है लीज मैं आप दोनों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं वर्तमान में आके बात कीजिए क्योंकि देश की जनता आपकी तरफ देख रही है कि आप लोग किदर ले जाना चाते उनको क्योंकि को काण्टी नियुक़् कर डिखा दोनों तरफ दरकी राजनीती क्यों हो रही है भाई हिंदू को कहते मुसल्मान आएगा मुसल्मान को कहते हिंदू आ जाएगा मैं ने सुना मैंने सुना मुस्लिम लीग बटवारा पाकिस्टान सब का जिक्र हुआ भाजपा के सबसे पहले राष्ट्रा धक्स श्यामा परसाइब मुकरजी जी मुस्लिम लीग की बंगाल की सरकार में डिपकिसीम अब ऐसा है सुनिए मुटकर valleys मिश्क्राइब लिए और एक सकत्र थाई आंप पर लोग जाए एक समय थाइप अलेह को सुदित द्वा एक चिरुण कम मुझे आप मुझे और शुरता ने में खाले है जा अतर्क लेविए अगर आप मुझे सुन सकते हैं 2017 18 में आके बात कीजिए न सर राकेश सिना से भी मैं यही कह रहा हूं कि महत्मा गांधी के सामने क्या हुआ उससे आज फैसले नहीं हो रहे हैं इतिहास और बरतमान में कंटिनिटी देखी जा रहे हैं राकेश सिना जी एक मिनट बोलू एक मिनट बोली अकिले जी सम्भी तो बता रहे थे तब तो अच्छा बता रहे थे और मैंने जब कलाई खोलनी शुरू कर दी इन गल्माईयों के आपके साथ दिक्कत क्या है ना आप परतमान प्रवत्ता हो ना भूल जाते हैं आप अले जाते हैं अरे तो उन्हों ने यह तो पताया किने ना पुझ्जी म्लtechn Neck क्या हो रहा है उन्हों नहीं बताया, मैं उसके आगे का बता रहा था, उन्हों नहीं बताया था, आप सुनिए, हिंदुस्तान में सबसे बड़ी जमात है, पार्लमेंट और विधानसवा, जहां पे लेजिस लेचर बनते हैं, जहां उससे बड़ी जगा कोई नहीं है, एक पार्टी जिसका यह सोच है, जहां लेजिस लेचर बनता हो, वहां एक बर्ग विशेष के लोगों को नट टिकट दिया जाए, जिसमें उस लेजिस लेचर बनाने में उनकी भागेदारी नहीं हो, वो कांसी पार्टी है, अभी आपने नाम लिया है, वो भी जेपी, आप कहा रहे हैं कि मुस सर्दाना भाई जवाब दीजेए, इसका मतलब कि बीजेपी का यह माइंड सेट है, जहां लेजिस लेचर बनता है, उसमें बर्ग भी सेट है, अब बहुत संखेपने में अपना उत्तर रखता हूँ, देखिए रोहित भाई आपने सही कहा कि अभी हाल फिलहाल में हमें आक के बात करना होगा, बहुत पीछे उनीसवी सताब्दी में जाने से कुछ नहीं होने वाला है, हाल फिलहाल के हिंदूस्तान की राजनीती में अगर किसी शब्द का सबसे ज़्यादा दुरूपियों गिया हुआ है, राजनेतिक दृष्टिकोन से तो वो शब्द का नाम है स अगर्टनी कमीशन के रिपोर्ट के विशह में अभी राके सिनाजी जिक्र कर रहे थी, देखिए किस प्रकार से कांग्रेस की मनसा मुसलमानों, सर मुझे कंप्रीट करने दिजिए, मैं किसी के बीच पे नहीं बोला, मुझे कंप्रीट करने दिजिए, उसके बाद आप जनता पाटी 2014 में सरकार में भी नहीं आए थी, राहूल गांदी ने कहा था, बीजेपी सरकार में आएगी, तो 22 हज़ार मुसलमानों का कतले आम होगा, मुझे पता रही कहां से वो संख्याने के आये थे, इलेक्शन कमीशन ने लताड़ा था, उस समय कहा गया था, कि भारत मंतरी इंट्रैक्ट कर रहे थे, तो मुसलमान बहीने बैटी थी, उन्होंने खुद कहा कि हमारे घर में जब सिलिंडर आया, तो हमारा गर कैसे बदल गया, और दुआएं दी रमजान में नरेंद्र मोदी जी को कि हम आपके साथ कड़े हैं, ये जो एक परसेप्शन चुटकुला सुना रहे थे ना संबित पात्रा, के सलीमा जाके मोदी जी को वोट डालाई, योगी जी को वोट डालाई, और सलीम देखता रह गया, वो चुटकुला कहराना में नहीं दोर आया गया, आप दस सेकिंड आगे लीजिएगा, डॉक्टर रिजवान एमद वेट रोहिल भाई, रोहिल भाई, जो भी अकले जी ने बात बोली, उसका जवाब देना चाहूंगा, अगर आज में एक एक जामपल दे रहा हूं बड़ा साफ, आज अगर रिजवान एमद बीजेपी जॉइन करते हैं, रिजवान एमद को पांस-दस साल बीजेपी में पहले का करना होगा, उसके बाद रिजवान एमद टिकट मांगने के हगदार बनेंगे. पहले मुस्मास बीजेपी के सन्लटन के साथ जुड़े, काम करे, पसी ना बहए, मेहनत करे, उसके बाद टिकट मांगे. तुम बीजेपी के खिलाफ फत्वे देते हो, उमें टिकट निं मिला कैसी पे कुफी की बात करते हैं आप लोग हसलेगी के बात है इसमें मैं जवाब दीजे जवाब दीजे जवाब दीजे पीडित मत हो भई जवाब दे रहा पहली बार मैंने सुना ये बिपक्ष वाइट पेपर लाएगा पहली बार मैंने सुना ने दीजे कि विपग छोई पेपर लाए मसलमानों के इस्थिती पे दूसरी बात मदब सतर सारे मैं मुसलमानों को B.J.P. ने जगा हिने ने दिया आप काना तो ही ज्योंकि आर्व लोग लगा रहे हैं और लगा रहे हैं है कि मोटर के नीचे अगर पिले के बच्चे बच्चे करोगे और आप करें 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 कोई अब रुकिये लड़ी इमत रिज्वान अमद अकिलेश पताफ सिंग लड़ी इमत एक एक करके अपनी बात रखते हैं अच्छा लगता है अच्छी बोल रहे थे रिज्वान साब बीच में बोलना उचित नहीं था तस्लीम रह्मानी साब आप बीच में कह रहे थे कि नेरेटिव ऐसे ही सेट करते हैं संबित पात्रा एंटोनी कमेटी की रिपोर्ट तो एंटोनी ने दी थी वो कॉंग्रेस पार्टी की नेता थे तो रहे हैं ये कि आप माजी की बात न करें और आज की बात करें लेकिन कहीं न कहीं ताने बाने माजी से जुड़े हुए है इसने उसकी बात कहीं न कहीं करनी ही पड़ती है सब बसला ये है कि मैं हमीशा आपके भी पिछले प्रोग्राम में कहा था उसके पहले भी कहा कि इसकार मुनली तो बहुत गलत बात है, जवाब देना है, और मुझे इस बात के हैरत है अफसोस के साथ, कि मुसलमान के नाम पर पाकिस्तान बन गया, हंदू के नाम पर हंदुराज उन्नी सु सो सहतालिस में क्यों नी बना, ये लोग जो आज तक्डीफ कर रहे हं, परिभाषित करके बनाई है लेकिन वो एеро 1947 पे क्यों नी बनाया था तब आप Congress कि जो ली पे जाके आप गिर गय थे और वो Congress कौरेस से काव हिंदो ने करवाया आरसे को बनाने का काव। सी काव काव। पंडित बदन मोहन मालमिय तो कॉंग्रेसी थे घंदू महासवावी उन्हों नहीं बनाई पंडित यह अपने शामा परसाथ भुकर जी साहब जो जनसेक दिनों नहीं बनाई वो तो मिनिस्टर थे पूरी जो है उन्हीं पर जो है उन्हीं पर जो है यहां बहस आरे सेस के भूत बविश्य आतीत को लेके नहीं यहां बहस इस बात को लेके है कि 2019 का चुनाव होगा तो क्या इसी बात पर होगा कि मुसल्मान किसको वोड़ देंगे संभीत पात्रा रोहिद भाई मुझे लगता है कि आप 24 गंटे नहीं बोल सकते हैं दूसरों को बोलने का अधिकार है सो शांत रहिए और दूसरों को भी बोलने दिया जाए रोहिद भाई इनको शांत करिए पहले सब के बीचे बोलते हैं देखे रोहिद भाई हम सब की गड़बडी में क्या है बताता हूँ पॉलिटिकली करेक्ट होने की कोशिश में सच्चाई धिल के अंदर जानते हुए हमने से अधिकार इस लोग रखते लिए मैं आपके साथ अभी सच्चाई शेयर करना चाहता हूँ पॉलिटिकली करेक्ट रोहिद जी है रह्मानी जी सब के बीच में बोलते हैं मैं इधर बात करें आदमी जब बाहर बैटता है स्टूडियो में नहीं होता पात्रा जी देर में आवाज जाती है कई बार नहीं समझ में आता कि सवाल उनको एड्रेस किया गया है या किसी और को मैं क्षमा मंगता हूं इस चीज के लिए आप अपनी बात पूरी किजिए संभी जी तस्लीम साब उसके बाद आपके पास आउंगा बोलिए संभी देखिए पॉलिटिकली करेक्टनेस को छोड़के कुछ बाते जो दिल को छूने वाली है मैं आपसे करना चाहता हूं देख जी जरा अफगानिस्तान से लेकि यह सब इस सौ साल के अंदर मात्र सौ वर्षों के अंदर हम खंड भी खंड हो गये क्या ऐसे ही हो गया देखिए आज आप कहरे ना मुसल्मान इखटा हो जाएगा हो रहा है हो जाएगा क्या हो गया कहरा ना मैं आपने उदारन देके क्यूं करते जा रहे हैं क्यूंकि हिम्मत नहीं है इकटे होने की हो इनी सकते हम आपस में मारेंगे एक दूसरे को पहले हम इस देश को तोडेंगे पहले अब दूसरों के साथ देश का सब्सक्राइब बढ़ा संबित पात्रा मुसल्मान चड़के बैठे हैं यहां सुन दी मैं इसका उत्तर दे रहा हूं राकेश सिना जी ने सही कहा मुसल्मान नेता जो है वो चड़के च्छाती पर बैठके मूंग दल रहे हैं बैचारे मुसल्मान को तो इन्होंने पीचे डखेल के रख हुआ है मुसल्मान के बच्चे पढ नहीं पा रहे हैं मुसल्मान को घर में खाना जराने के लिए तिकत है क्यूं कि यह भी जानते है कि अगर आम कॉलेज में पढ़े इनिवस्टी तक गए रोहित भाई देखे ऐसा है मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि सबसे बड़ी बात जो अभी मुसल्मानों के लिए गाली और बाकी मुसल्मानों के लिए ताली और बाकी सब के लिए गाली जिस तरीके से अलफाजों का इस्तिमाल कर रहे थे तो सेकूलरिजम का पार्ट क्या है पहले वो समझ लें आज आज उनको समझना जरूरी है सेकूलरिजम ये है कि हम नशीनों दोस्तों आओ के ये वादा करें हम नशीनों दोस्तों आओ के ये वादा करें तुम खुदा का नाम लो हम राम का चर्चा करें तुम खुदा का नाम लो हम राम का चर्चा करें ये है सेकुलरिजम भारत का नाम भारत का लाको करोडो हिंदू लेता है आप राम का नाम कितना बार लिया है पुरा करने दीजिए एक बार ना ये बड़ा अफसोस पुरा करने दीजिए एक बार उनको फिर आप बोलेगा पात्राजी संबीद भाई देखिया ऐसा है कि आपकी राज में ट्रैफिक विवस्था इतनी कराब कि मैं बहुत देर में या पहुंचा हूं इसके लिए माजरत आपकी सरकार में तो फ्लाइटें उड़ती थी ना सब पहुंचाते थे बावेच साब प्लीज जमीन पर रहा के बात कीजिए ना सर जी आपकी सरकार में भी वही सड़के थी वही लगना थी वह ऐसा ट्रैफिक था लेकिन मैं एक बात देता हूं लिस सर देखिए तो जिस आज जो है ये मुद्धा इनको जो है संभीत पात्रा साहब यहाँ पर बैठे हुए हैं यह आज ले जा रहे हैं कि मूसल्मान क्यूंois खट फाल गया आपने क्या आपने कुछ नहीं किया आपने सिर्फ खाम दिखाए आज आपको हटाने के लिए आज देखिए आज सुनिए एक सवाल है आप इसे पूछने मेरा एक सवाल है तो वोट पड़ा टोटल उसमें कुल मिला कि वासला 45,000 वोटों का है जीतने वाले के बीच में और हा आदे पूरे नहीं किया है अगर ऐसा होता तो आपका बड़ा होता चार पार्टिया थी कम से कम चार गुनाख जीतनों ले लेते देखिया है कि आप पढ़े लिखी इंसान है आप अच्छी तरह से जानते हैं कि वोट की क्या एहमियत है आप 45,000 वोट बता रहे हैं आप एक वोट भी की एहमियत समझे अरे भाई मेरे आप आज मुद्दा ये है कि किस तरह से देश को लोकतंत्र को बचाया जाए आज जो हम लोगे खटा है आज जो विपक्ष का नारा क्या है आज विपक्ष का नारा क्या है समझे इस बात को आज आप इस बात को नकार रहे हैं लेकिं जानते आप भी है मुझे आपके रोहिद भाई सुनिये को आपकी मीटिंगों में कहा जाता है सर पार्टी की मीटिंगों में कहा जाता है बैटके कि ये खा जाएंगे आपको इसका टाइम होता है उसके ताने कसे जाते हैं मैं बूबा मुफ्ति और बीजेपी के गड़बनन पर जतने ताने आपने कसे हैं मेरे साथ बैठके ना दिसके ने मुझे गवाही दिनाने की दुरत नहीं किसी से लेटिस खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले